Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हम शॉर्ट स्लीव की कटिंग कैसे करते हैं। आप कई बार पजल होते होंगे कि जब हम शॉर्ट स्लीव की कटिंग करते हैं तो यहाँ पे से हमारा छोटा सा मार्जिन छूटता है, तो उसको हम कैसे बढ़ाते हैं ये हम आज की वीडियो में देखेंगे और स्लीव की कटिंग कैसे करते हैं ये देखेंगे। ठीक है, तो बहुत ही आसान वे में आपको बताऊंगी। सबसे पहले हम मेजरमेंट देख लेते हैं कि हमें क्या-क्या चाहिए होते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें चार मेजरमेंट्स चाहिए होते हैं स्लीव के, स्लीव की कटिंग करते टाइम। तो सबसे पहले हमें लेंथ चाहिए होती है, फिर स्लीव राउंड आगे से कितना है हमारा वो चाहिए होता है, आर्म होल चाहिए होता है अपना, और बाइसेप्स। तो यहाँ पे जो हमें लेंथ चाहिए शॉर्ट स्लीव की वो चाहिए 3 इंच की, और राउंड है यहाँ पे हमारे क्लाइंट का 11 इंच, और आर्म होल है 14 इंच, और बाइसेप है हमारा 12 इंच का। ठीक है, बाइसेप हम किसको बोलते हैं? जो हमारे हाथ में सबसे मोटी जगह होती है उसको हम बाइसेप बोलते हैं। ठीक है, उसके राउंड को बोलते हैं हम, ऊपर के साइड से जो हमारी सबसे मोटी जगह होती है उसको हम बाइसेप बोलते हैं। वहाँ पे हम ये नाप ले रखा है हमने 12 इंच का। ठीक है, तो ये सारे मेजरमेंट्स आपको आपके पास होने चाहिए। और इसके बाद हम देखते हैं हम इसकी स्लीव की कटिंग कैसे करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए मैंने कपड़े को इस तरीके से, ये मेरा कपड़ा इस तरीके से सिंगल है और इसको हम इस तरीके से डबल करेंगे इस तरीके से, और इसको एक और बार कर देंगे फोल्ड। तो ये हमारा हो गया 4 फोल्ड, ये 2 फोल्ड ये और 2 ये है, तो ये टोटल हमारे 4 फोल्ड हो गए। ठीक है, अब हम निशान कैसे लगाएंगे? तो देखिए बंद वाली साइड को हम अपनी तरफ रखेंगे और खुली वाली साइड को उस तरफ। तो सबसे पहले हम इस साइड से निशान लगाना स्टार्ट करेंगे। तो पहले लगाएंगे हम अपनी लेंथ का निशान। सबसे पहले हम यहाँ पे से कपड़े को सीधा कर लेते हैं इस तरीके से, कपड़े को सीधा कर लेंगे और इस वाले पार्ट को कट कर लेंगे इस तरीके से। अब इसके बाद लगाएंगे हम अपनी लेंथ का निशान। तो लेंथ है हमारी 3 इंच की, उसमें हम हाफ इंच सिलाई मार्जिन का प्लस करेंगे क्योंकि हमारा जब स्लीव ज्वाइन होगा तो हाफ इंच ऊपर से सिलाई में जाएगा। ठीक है, इसलिए हम 3.5 इंच पे इस तरीके से निशान लगा लेंगे और इस साइड से भी। ठीक है, अब हमने जो ये निशान लगाए हैं उसके ऊपर हम सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है। अब इसके बाद देखिए हमारे बाइसेप्स कितने थे, 12 इंच के, तो उसका हम हाफ करेंगे तो कितना होगा, 6 इंच, और उसमें प्लस करेंगे हाफ इंच लूजिंग के लिए, तो हम लगाएंगे साढ़े छः इंच पे निशान। इसी तरीके से जितना भी आपका बाइसेप होगा आपको उसमें हाफ इंच प्लस करना है इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे भी एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। अब देखिए हम अपने स्लीव को कितना डाउन ले जाएंगे ये हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा नॉर्मल साइज है तो हम यहाँ पे ढाई इंच पे निशान लगाएंगे। अगर आपका हैवी साइज होगा तो आप 3 इंच पे निशान लगाना, नॉर्मल होगा तो ढाई इंच पे, ठीक है। अब ढाई इंच हमने यहाँ पे निशान लगाया, इस साइड से भी हम ढाई इंच पे निशान लगाएंगे इस तरीके से, और इन निशानों को मिलाएंगे सीधा। इसके बाद ये जो हमारी चौड़ाई आई है साढ़े छः इंच की, इसका हम हाफ करेंगे तो कितना हो जाएगा, 3.2 इंच। इस साइड से भी हम सेम ऐसे ही निशान लगाएंगे 3.2 इंच पे, और इन निशानों को आपस में इस तरीके से सीधा मिलाएंगे, ठीक है। अब देखिए ये जो हमने ढाई इंच की, ढाई इंच यहाँ पे डाउन करा अपने स्लीव को, उसका भी हम हाफ करेंगे तो कितना होगा, इस तरीके से फोल्ड कर दो इंच टेप को और निशान लगा दो। इस साइड से भी सेम ऐसे ही निशान लगा लेंगे और इसको सीधा मिला लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे हमारे टोटल 4 बॉक्सेस बन गए हैं, ठीक है। अब हम अपना आर्म होल शेपर लेंगे और अपनी स्लीव की गोलाई देंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ से और इस वाले पॉइंट तक आर्म होल का शेप इस तरीके से अपने स्लीव का शेप देना है, यहाँ से और इस वाले पॉइंट तक जो हमारा ये प्लस पॉइंट आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे इतना घुमाएंगे। अब अपने आर्म होल शेपर को इस तरीके से उल्टा कर लेंगे और यहाँ मिलाएंगे, ठीक है। और इस तरीके से यहाँ पे शेप दे देंगे, ठीक है। तो जो हमारा ये मैंने पहला निशान लगाया, ये लगा हमारा छटाई वाला निशान। अब हम अपनी मेन स्लीव की गोलाई देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए अब आपको गोलाई कैसे देनी है, यहाँ से आप पौने इंच ऊपर निशान लगाएंगे इस तरीके से, और ये बन गया हमारा यहाँ पे प्लस पॉइंट, ठीक है। अब जैसे हमने यहाँ पे अपने स्लीव की गोलाई दी वैसे ही हम एक बार फिर से देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने आर्म होल शेपर को रखेंगे इस तरीके से, ठीक है, और फिर उल्टा कर देंगे इसको इस तरीके से, और इस वाले पॉइंट में ही आप दोबारा से शेप देंगे, ठीक है। तो देखिए आर्म होल शेपर की मदद से हमें यहाँ पे परफेक्टली शेप मिल जाता है स्लीव का। इसके बाद देखिए, इसके बाद देखिए यहाँ ऊपर से हमारा हाफ इंच सिलाई मार्जिन में जाएगा, तो इतना सा हमें यहाँ पे पोर्शन मिलेगा फिटिंग करने के लिए। तो इसमें हम सिलाई कैसे लगाएंगे, हमें डिफिकल्टी हो जाएगी ना, तो यहाँ से नीचे हम जहाँ पे हमारी स्लीव लेंथ है वहाँ से नीचे हम पौने इंच पे निशान लगाएंगे इस तरीके से, ठीक है। और अब हम अपने लेग कर्व स्केल को लेंगे और इस तरीके से रखेंगे, और ये जो हमारी लेंथ वाला निशान है, जो हमने लेंथ की वाली लाइन लगाई है, इससे मिलाते हुए हम यहाँ पे इन दोनों चीज़ों को मिलाते हुए हम यहाँ पे शेप देंगे नीचे के साइड से बाजू का। तो जैसे मैं रख रही हूँ वैसे ही आपको भी रखना है इस तरीके से, ठीक है। तो देखिए इतना पोर्शन में हम अब अपनी फिटिंग देंगे, तो ये हमारा प्रॉपर फिटिंग आ जाएगा जब हम सिलाई करेंगे, नहीं तो इतने पोर्शन में हम कैसे सिलाई देते। तो इतना पोर्शन अब ठीक हो गया है हमारे लिए फिटिंग की सिलाई लगाने के लिए। अब देखिए अब हमारा स्लीव का राउंड कितना था नीचे से 11 इंच का, उसका हम हाफ करेंगे तो कितना होगा साढ़े पाँच इंच। तो साढ़े पाँच इंच में यहाँ पे निशान लगाएंगे और इसके आगे हम अपना मार्जिन लेंगे 2 इंच का। आप चाहे तो यहाँ पे 1.5 इंच का भी ले सकते हैं, या आप में डिपेंड करता है, मैं यहाँ पे 2 इंच का ले रही हूँ, ठीक है। इस निशान को आगे बढ़ा देंगे इस तरीके से और इन निशानों को इस तरीके से सीधा मिला लेंगे, ये और ये, ठीक है। अब हम करेंगे अपनी स्लीव की कटिंग, ठीक है। तो सबसे पहले हम जो हमने ऊपर वाला शेप दिया है उसके ऊपर हम कटिंग करेंगे।
ठीक है। अब यहाँ से देखिए हाफ इंच तो हमने ऊपर सिलाई मार्जिन ऐड करके लेंथ का निशान लगाया। अब नीचे से भी हम हाफ इंच की दूरी पे Cutting, Cutting करेंगे, सॉरी नीचे से भी हम हाफ इंच की दूरी पे Cutting करेंगे तो नीचे से भी हमारा सिलाई मार्जिन के लिए छूट गया। ठीक है, और यहाँ पे जो हमने निशान लगाए हैं उसी के ऊपर कट कर लेंगे इस तरीके से। ठीक है, अभी जो छटाई वाला निशान लगाया है हमने उसको हम कैसे कट करेंगे, पहले अपने sleeve को खोल लेंगे इस तरीके से, ऐसे पूरा खोल लेंगे अपनी sleeve को। और अब हम छटाई वाला जो निशान है उसके ऊपर Cutting करेंगे। निशान के ऊपर ही आपको Cutting करनी है। तो ये देखिए ये छटाई वाला पोर्शन यहाँ से हमारा अलग हो गया है और ये हो गई हमारी sleeve की कंप्लीट Cutting. बीच में आप कट लगा लें यहाँ पे, ताकि जब हम sleeve को ज्वाइन करें तो सेंटर से सेंटर मिलाते हुए हम आसानी से sleeve को ज्वाइन कर सकें। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगी। सबसे पहले हम कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करके रख लेंगे। अब देखिए यहाँ पे जो हमने sleeve के ऊपर से गोलाई दी, ठीक है, दोनों, उसको हम मेज़र करेंगे इस फिटिंग वाले निशान तक। तो ये आना चाहिए हमारे आर्म होल राउंड के बराबर। ठीक है, तो आर्म होल राउंड है हमारा 14 इंच। तो सबसे पहले हम नीचे वाले राउंड को मेज़र करेंगे। तो ये कितना आ रहा है फिटिंग के निशान तक, 7 इंच। अब हम ऊपर वाले राउंड को मेज़र करेंगे। तो जिस तरीके से मैं मेज़र कर रही हूँ वैसे ही आपको भी मेज़र करना है, 7। तो 7 प्लस 7 14 इंच, तो ये हमारे आर्म होल के बराबर ही आ रहा है। ठीक है, Cutting करने से पहले आप ये ज़रूर चेक करें कि आपका जो आर्म होल, जो आपकी बाजू की गोलाई है वो आपके आर्म होल के बराबर आ रही है कि नहीं। अगर नहीं आ रही है तो उस चीज़ को एडजस्ट करें और फिर Cutting करें। ठीक है, तो इस तरीके से आपको करनी है अपनी sleeve की कटिंग और इस तरीके से लगाने निशान। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी और अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.